Hello guys, welcome back to my channel. ये video class second, third, fourth, fifth, six, seven class तक के बच्चों के लिए है, जिसमें मैं आज आप लोगों को इंग्लिश में story writing लिखना सिखाऊंगी। तो सभी बच्चे बहुत ध्यान से सुनेंगे और समझेंगे। हमेशा याद रखना है आप लोगों को कि story writing हमेशा पास्ट में बताई जाती है या पास्ट में ही लिखी जाती है। तो आप लोग हमेशा यहाँ पर ईडी वाले वर्ड्स को यूज़ करेंगे। हमेशा याद रखना है आप लोगों को। जैसे आप वॉन्ट नहीं लिखोगे, आप लोग वांटेड लिखोगे। हमेशा याद रखना है, मैं दोबारा रिपीट कर देती हूँ, story writing हमेशा पास्ट में लिखी जाती है क्योंकि वो घटना पहले हो चुकी होती है। ऐसे हम बार्क नहीं लिखेंगे, हम लोग क्या लिखेंगे, बार्क लिखेंगे। सभी बच्चे बहुत ध्यान से सुनेंगे। अब ऐसे ही हम इसके अंदर वॉज का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि वॉज का मतलब क्या होता है, था। The greedy dog, आज की जो स्टोरी है वो एक लालची डॉग पर है। ग्रीडी मतलब क्या होता है, लालची। सभी बच्चे इसे याद रखेंगे। Once there was a dog, एक बार की बात है, यहाँ पे लिखा गया है कि once there was a dog, एक डॉग था। It was very greedy, वे बहुत लालची था। ग्रीडी का मतलब क्या होता है, लालची। हमेशा याद रखना है आप लोग वॉज का इस्तेमाल करोगे क्योंकि वॉज का यूज़ हम पास्ट में करते हैं। One day he got a bone, अब यहाँ लिखा गया है कि एक दिन उसे हड्डी मिली। अब ऐसे ही आप लोग यहाँ गेट का यूज़ नहीं करेंगे, आप लोग गॉट का यूज़ करोगे, मीन्स कि पास्ट वर्ड्स का ही आप लोग यहाँ यूज़ करोगे। He wanted to eat it alone, अब वो जो डॉग था वो इस बॉन को अकेले ही खाना चाहता था। There was a river, वहाँ एक नदी भी थी। He was going to the other bank of the river. अब यहाँ लिखा गया है बच्चों कि वे एक नदी से दूसरे नदी के किनारे जा रहा था। He was crossing the bridge, crossing का मतलब क्या होता है, पार करना। तो यहाँ पे लिखा गया है वे पुल पार कर रहा था। ब्रिज का मतलब क्या होता है, पुल। सभी बच्चे बहुत ध्यान से सुनेंगे। He saw his reflection in the water below, below का मतलब क्या होता है, नीचे। तो यहाँ पे लिखा गया है बच्चों कि उसने पानी के नीचे रिफ्लेक्शन को देखा। रिफ्लेक्शन मतलब मीन्स कि अपने ही शेडो को देखा। He thought that is was another dog, उसने सोचा कि वहाँ कोई दूसरा डॉग भी है मेरे अलावा, लेकिन वो उसकी ही खुद की, या उसका ही खुद का वो रिफ्लेक्शन था। With a bone in his mouth, और उसके मुंह में भी हड्डी है। ऐसा डॉग ने सोचा कि जो मैंने नीचे डॉग देखा है उसके डॉग, उसके मुंह में भी हड्डी है। He wanted to eat his bone too.
अब वो डॉग उसकी हड्डी को भी खाना चाहता था। So he barked at the other dog. अब यहाँ लिखा गया है कि वो उस डॉग के ऊपर भौंका। बार्क का मतलब क्या होता है? भौंकना। तो वो ये सोचते हुए उस पर बार्क हुआ कि वहाँ कोई दूसरा डॉग भी है। His own bone fell fell into the water. अब जैसे ही उसने भौंकने के लिए अपना मुंह खोला होगा, वैसे ही क्या हुआ कि उसकी हड्डी उसके मुंह से छूट गई और वो नीचे जा कर के गिर गई। He lost his bone too. अब यहाँ पे क्या हुआ, उसकी हड्डी भी नीचे चली गई। तो यहाँ से हमारी स्टोरी राइटिंग कंप्लीट होती है। अब मैं आप लोगों को इसका मॉरल बताऊंगी कि स्टोरी पढ़ने के बाद हमें क्या मोरल मिलता है। Do not be greedy, greedy is a curse. इसका मीन है बच्चों कि लालची मत बनो, लालच एक बुरी बला है। तो यहाँ से हमारी स्टोरी राइटिंग होती है कंप्लीट। आप लोगों को स्टोरी राइटिंग में मोरल लिखना कंपलसरी है कि स्टोरी पढ़ने के बाद हमें क्या मोरल मिलता है, क्या नैतिकता मिलती है।